हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? तो valentine's day special आज मैं आप लोगों के साथ chocolate mini lava cake की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो अक्सर आज के दिन ना सभी लोग केक और पेस्ट्री ज़रूर बनाते हैं, पर उसे बनाने का प्रोसेस जो है वो थोड़ा सा लंबा होता है। इसीलिए आज मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ, क्योंकि इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। मिनटों में आप इस सुपर टेस्टी lava cake को बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिए हैं तीन पैकेट ओरियो के, और सबसे पहले हम इन्हें खोल लेंगे और खोल के एक प्लेट में रख लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस केक को बनाने के लिए ना आज हम मैदा का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ना ही अंडा और ना ही अवन। बहुत ही झटपट तरह से मिनटों में इस ओरियो केक को बनाकर तैयार करेंगे, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होता है, साथ में ही बहुत ही ज़्यादा सुपर सॉफ्ट भी बनता है। तो उसके बाद हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और सारे बिस्किट को हम तोड़ के ना इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे आप ज़रूरी नहीं है कि ओरियो वाले बिस्किट ही लें, आपके पास जो कोई भी chocolate वाले बिस्किट हो आप उनका यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। और अगर आपके पास chocolate बिस्किट ना हो तो भी आप नॉर्मल बिस्किट से भी इसे बना सकते हैं, पर फिर उसमें आप दो चम्मच भर के कोको पाउडर ज़रूर ऐड कर दें, जिससे कि हमारे जो lava cake बनेंगे वो chocolate फ्लेवर में बन के तैयार होंगे। तो यहाँ पे ना मिक्सी के जार में इन्हें डाल दिया है, ढक्कन लगा के इन्हें बिल्कुल बारीक हम पीस के तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो बिस्किट है वो बिल्कुल बारीक पीस के तैयार हो गए हैं। तो अब इन्हें हम निकाल लेंगे और एक बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो किसी भी बिस्किट से केक बनाना ना बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है, झटपट वाला काम होता है। अगर आपको बनाना है केक और टाइम नहीं है आपके पास, या फिर आपको जल्दी जल्दी में बनाना है, तो आप इंस्टेंट इस तरह से केक बना के तैयार कर सकते हैं। तो मैंने भी आज बच्चों को सरप्राइज़ देने के लिए बहुत ही झटपट तरह से ये केक बना के तैयार किया है। मतलब मैंने बना बच्चों को बताया नहीं था कि मैं chocolate lava cake बनाने जा रही हूँ या फिर बनाऊँगी। बस उन्हें जब मैंने सरप्राइज़ दिया तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए, मतलब खुशी से एकदम उछल पड़े। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पे मैंने इसमें डाल दी है दो चम्मच भर के पाउडर शुगर, और साथ में ही ले लेंगे यहाँ पे दूध, और थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसका एक लम्प्स फ्री बैटर बना के हम तैयार कर लेंगे। वैसे तो ना बिस्किट जो है वो काफ़ी मीठे होते हैं, पर इसमें ना हमने दूध ऐड किया है तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे दो चम्मच पाउडर शुगर का यूज़ किया है। और अच्छे से इसे फेंट लेंगे और अब आप देख सकते हैं हमारा बिल्कुल लम्प्स फ्री स्मूथ बैटर बनके तैयार हो गया है। तो अभी फ़िलहाल बैटर को साइड में रखते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे लेनी है दो chocolate. तो यहाँ पे मैंने डेयरी मिल्क वाली chocolate ली है दो। तो सबसे पहले इन्हें काट के निकाल लेंगे और इनके जो छोटे-छोटे पीस आते हैं ना उन्हें हम कर लेंगे अलग, क्योंकि आज हम ना बनाने वाले हैं lava cake. तो lava cake बनाने के लिए जो लावा अंदर वाला होगा ना उसके लिए हम इस chocolate का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सभी में इक्वल लावा अंदर फिल हो, इसके लिए मैंने ना बिल्कुल बराबर बराबर पीस काट के यहाँ पे तैयार कर लिए हैं।
और कुछ पीस जो है वो टूट भी गए हैं, बट कोई नहीं, जिसमें टूट गए हैं उसमें हम थोड़ा थोड़ा डबल करके रख देंगे, जिससे कि सभी में बराबर chocolate अंदर फिल हो जाए। तो यहाँ पे देखिए सभी chocolate के पीस मैंने कट कर लिए हैं। तो अब जो हमारा ये बैटर है इसमें हम डालेंगे एक पिंच बेकिंग सोडा। जो मीठा वाला सोडा होता है खाने वाला, उसका हम यहाँ पे यूज़ करेंगे और ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा डालना है। और डालने के बाद बहुत अच्छे से ना बैटर को यहाँ पे मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों आज के दिन आप लोगों ने क्या-क्या बनाया घर पे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको आज की रेसिपी वीडियो अच्छी लग रही हो तो नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है, उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो देखिए यहाँ पे इन्हें बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक अप्पे पैन और सबसे पहले हम इसे ना कुकिंग ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। बहुत हल्का हल्का ऑयल लगाएंगे, ज़्यादा नहीं लगाएंगे। तो यहाँ पे ब्रश की हेल्प से मैंने सभी में ऑयल लगा लिया है और उसके बाद ना चम्मच के हेल्प से हम इसमें भर देंगे बैटर। तो यहाँ पे लगभग आधा आधा चम्मच ही बैटर हमें फिल करना है इसमें, क्योंकि इसके ऊपर से हम एक एक पीस chocolate का रखेंगे और उसके ऊपर हम दोबारा से आधा आधा चम्मच बैटर डालेंगे, जिससे कि जो chocolate है अंदर से मेल्ट हो जाएगी और जब हम उसे खोलेंगे, मतलब बीच में से तोड़ेंगे, तो उसमें से निकलेगा ढेर सारा चॉकलेटी लावा। तो lava cake किसे किसे पसंद है कमेंट में ये भी ज़रूर बताइएगा। तो मेरे घर में तो सभी को ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो काफ़ी दिन से मन था मेरा भी बनाने का और बच्चों का भी, बस मौका नहीं मिल पा रहा था। तो मैंने सोचा आज मौका भी है और बच्चे भी बहुत दिन से बोल रहे हैं, तो क्यों ना झटपट इसे बना के तैयार कर लूँ। तो देखिए यहाँ पे सभी में फिल करने के बाद अब मैंने ना सभी में एक एक chocolate का पीस भी रख दिया है और अब इसके ऊपर से हम थोड़ा थोड़ा बैटर और डाल देंगे। पर आप यहाँ पे ध्यान रखिए बहुत ज़्यादा बैटर ना भरें, क्योंकि अभी ये फूलेंगे, फूल के थोड़े से ऊपर आ जाएंगे, तो उसी के हिसाब से आप इसमें बैटर भरें। पर जो chocolate है ना वो अच्छे से कवर हो जानी चाहिए, दिखनी नहीं चाहिए बिल्कुल भी। तो देखिए यहाँ पे सभी में हमने इन्हें अच्छे से फिल कर दिया है और उसके बाद हम ढक्कन लगा के इसे सिर्फ पाँच मिनट के लिए बेक कर लेंगे। तो अगर आपके पास अप्पे पैन ना हो ना तो आप छोटी-छोटी कटोरियों में भी इन्हें फिल करके बना सकते हैं, या फिर आपके पास इडली स्टैंड हो तो आप उन स्टैंड का यूज़ करके भी इन्हें बना सकते हैं। और देखिए हमारे जो केक हैं वो बन के बिल्कुल तैयार हैं। बस पाँच मिनट में ही ये बन के तैयार हो जाते हैं, क्योंकि ये पहले से ही बेक हैं बिस्किट, तो इन्हें बेक करने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। और इन्हें बेक करने के लिए मैंने ना इन्हें पलटा भी नहीं था, क्योंकि बिस्किट हैं पहले से ही बेक हैं। तो जैसे कि हम केक को बेक करते हैं ना, तो बस उसी तरह मैंने इन्हें भी बेक कर लिया है और सभी को मैंने निकाल लिया है। तो चलिए यहाँ पे हमारा lava cake तो बन के तैयार है फटाफट से। अब इसे मैं प्लेट में भी रख लेती हूँ, क्योंकि इन्हें ना गरम-गरम खाने में ही मज़ा आता है। ठंडे होके जो chocolate है वो अंदर सेट हो जाएगी और फिर लावा फॉर्म में हमें नहीं मिल पाएगी।
तो देखा दोस्तों आपने, इसे बनाना कितना ज़्यादा इजी है। बस हमें लगता है कि ये बहुत ही ज़्यादा टफ है, हम इसे नहीं बना पाएंगे अच्छे से, पर ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप ट्राई करेंगे तो एक बार चीज़ हमारी बिगड़ सकती है, पर दूसरी बार में बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो अगर कभी आपने इस तरह के केक वगैरह ट्राई नहीं किए हैं तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। I am sure ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे, साथ में ही बहुत ही ज़्यादा सुपर सॉफ्ट भी। तो लीजिए यहाँ पे हमारे केक तो वही बन के तैयार हो गए हैं। तो चलिए एक बार मैं आपको ना तोड़ के भी दिखा देती हूँ कि अंदर से कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं और यम्मी यम्मी बने हैं। आपको भी देख के ना लगेगा कि झटपट से अभी किचन में जाएं और अभी बना के इन्हें तैयार कर लें। और अब यहाँ पे आ गए हैं बच्चे, तो बस उन्हें तो कंट्रोल ही नहीं हो रहा है, बस झटपट से दे दो और अभी हम सारे फिनिश कर जाएं। तो देखिए एक बार मैं आपको यहाँ पास से भी दिखा देती हूँ, लुक वाइज भी कितने ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहे हैं, छोटे छोटे से प्यारे प्यारे से। तो चलिए दोस्तों हम तो इन्हें गर्मा गर्म करते हैं एंजॉय। और अगर आपको आज की ये रेसिपी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और साथ में इसी तरह की कुकिंग वीडियोस और टिफ़िन बॉक्स रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। तो मैं मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.